नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के इस बड़ी खबर में। जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दें, जैसे कि आप सभी को पता होगा 2022 में यानी कि इसी साल यूपी में विधानसभा चुनाव होने वाला है। जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दें यूपी में फिलहाल विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। इसी में आप लोगों को बता दें, कहा जा रहा है कि Deneshlalyadav निरहुआ भी पिछले बार की तरह इस बार भी चुनाव लड़ेंगे। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को बता दें और कहाँ से लड़ेंगे, जैसे कि आप सभी को पता होगा दोस्तों, पिछले बार Deneshlalyadav उर्फ निरहुआ आजमगढ़ से चुनाव लड़े हुए थे। जी हाँ दोस्तों, इस बार भी कहा जा रहा है कि Deneshlalyadav उर्फ निरहुआ को आजमगढ़ से ही टिकट मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, वो भी बीजेपी से। आप लोग को बता दें, ये बहुत बड़ी खबर है दोस्तों, बीजेपी से Deneshlalyadav को फिर से एक बार टिकट मिलने जा रहा है आजमगढ़ से। जी हाँ दोस्तों, आप लोग को बता दें बहुत बड़ी खबर है, एक बार फिर से Deneshlalyadav निरहुआ विधानसभा चुनाव लड़ेंगे, वो भी आजमगढ़ से। जी हाँ, आप लोग को बता दें पिछले बार Deneshlalyadav निरहुआ आजमगढ़ से चुनाव लड़े हुए थे अखिलेश यादव के खिलाफ और उनको उस समय हार का सामना करना पड़ा था। जी हाँ दोस्तों, लेकिन एक बार फिर से आजमगढ़ से चुनाव लड़ने के लिए Deneshlalyadav निरहुआ तैयार हो चुके हैं। तो नमस्कार, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा।